जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। इस समय लाउडस्पीकर विवाद, हिजाब विवाद के बाद एक और नया विवाद पैदा होता हुआ दिखाई दे रहा है और वो है gyanvapi masjid के सर्वे को लेकर विवाद। gyanvapi masjid, इसके बारे में क्या कुछ चर्चे हैं ये आप सभी जानते ही होंगे कि बाहर से कुछ और दिखता है और अंदर कुछ और है। इसी को लेकर मुस्लिम पक्ष का कहना है कि भैया वीडियोग्राफी नहीं होगी क्योंकि इससे लोगों के बीच में कंफ्यूजन पैदा हो सकता है। और भाई कंफ्यूजन तो तभी पैदा होता है जब किसी को कुछ चीज़ की संभावना दिखाई देती है। यदि किसी चीज़ की संभावना है ही नहीं तो कंफ्यूजन पैदा होगा ही नहीं। लेकिन क्या होता है जब इंसान के मन में चोर रहता है या कहीं दाढ़ी में तिनका रहता है तो उसके मन में और भी ज़्यादा संभावनाएं पैदा होने लगती हैं कि ये हुआ तो ये हो जाएगा, वो हुआ तो वो हो जाएगा, तरह तरह की बातें आती हैं। तो ऐसे में अब वीडियोग्राफी का जो सर्वे होना है वो उसके ऊपर अभी हाल फिलहाल की 9 तारीख तक के लिए रोक लगा दी गई है। अब क्या कुछ हुआ है gyanvapi masjid के मसले में, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो में। उत्तर प्रदेश के varanasi में स्थित विवादित gyanvapi masjid परिसर में मां श्रृंगार गौरी स्थल की वीडियोग्राफी एवं संरक्षण का काम शनिवार 7 मई को विरोध के बाद नहीं हो सका। विवादित ढांचे से संबंधित अंजुमन इंतजामिया मस्जिद समिति ने शनिवार को स्थानीय अदालत में याचिका देकर एडवोकेट कमिश्नर अजय कुमार मिश्रा पर पक्षपातपूर्ण होने का आरोप लगाते हुए उन्हें बदलने की मांग करी। मस्जिद कमेटी के अधिवक्ताओं ने यह कहते हुए अंदर जाने से रोक दिया, कोर्ट के आदेश में मस्जिद के अंदर वीडियोग्राफी का आदेश नहीं है। विरोध के बाद सर्वे का काम अगली सुनवाई 9 मई तक के लिए टाल दिया गया। हिंदू याचिकाकर्ताओं का प्रतिनिधित्व करने वाले अधिवक्ता हरिशंकर जैन ने बताया कि varanasi के सिविल जज मतलब सीनियर डिवीजन रवि कुमार दिवाकर की अदालत में एक आवेदन दायर किया गया है, जिसमें मस्जिद का प्रतिनिधित्व करने वाले वकीलों द्वारा एडवोकेट कमिश्नर को बदलने का अनुरोध किया गया है। जैन ने कहा कि सोमवार को मामले की सुनवाई अदालत द्वारा की जाएगी और हम मुस्लिम पक्ष द्वारा उत्पन्न की जा रही बाधाओं पर अपनी आपत्ति उठाएंगे। वहीं अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी के एक अधिकारी ने कहा है कि जब हमारी आपत्ति कोर्ट में एडवोकेट कमिश्नर को बदलने की मांग है तो वही व्यक्ति उस आयोग का नेतृत्व कैसे कर सकता है। अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी का प्रतिनिधित्व कर रहे एडवोकेट अभयनाथ यादव ने कहा कि हमने एडवोकेट कमिश्नर को बदलने के लिए एक आवेदन दायर किया है। बता दें कि विवादित gyanvapi masjid परिसर में सर्वे का काम 6 मई से हो रहा है। बड़ी संख्या में पुलिस फोर्स को भी सुरक्षा व्यवस्था के लिए लगाया गया था। जब 7 मई को जब सर्वे करने वाली टीम वहां पहुंची तब मुस्लिम समुदाय के लोगों ने दरवाजे पर खड़े होकर जाम लगा दिया, जिससे एडवोकेट कमिश्नर अंदर जा ही नहीं पाए। माहौल बिगड़ने की साजिश हुई और शाम 5 बजे बड़ी संख्या में मुस्लिम समुदाय के लोग वहां पहुंचने लगे। नारेबाजी और उपद्रव कर रहे लोगों को पुलिस ने वहां से खदेड़ दिया। वहीं अब्दुल कलाम नाम के एक उपद्रवी को यूपी पुलिस ने हिरासत में भी लिया है। उसने बहाना बनाया कि उसे लगा कि नमाज के लिए भीड़ इकट्ठी हुई है, साथ ही उसने माफी भी मांगी। मुस्लिम पक्ष के लोग बैरिकेडिंग के भीतर घुस गए। ज्ञानवापी श्रृंगार गौरी का विवाद पिछले साल शुरू हुआ था। 5 हिंदू महिलाओं ने कोर्ट में याचिका देकर मस्जिद के अंदर स्थित माता श्रृंगार गौरी तथा अन्य देवी देवताओं की प्रतिमाओं की पूजा करने की इजाजत मांगी थी। हिंदुओं का दावा है कि विवादित मस्जिद प्लॉट संख्या 9130 पर स्थित है और इसके अंदर कई देवी देवताओं के विग्रह हैं। उनका यह भी दावा है कि तहखाने में शिवलिंग भी है जिसकी साल 1990 तक पूजा की जाती थी। जाहिर सी बात है यहाँ पर कई सारी चीज़ें हैं जो कि पर्दे के पीछे की दिखाई पड़ रही हैं। और जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा, यदि कोई समस्या नहीं है तो वीडियोग्राफी करने देने में आखिर दिक्कत ही क्या है। लेकिन अगर चोर की दाढ़ी में तिनका भी है तो उस तिनके के कारण उसको परेशानी बहुत होने वाली है।
आप सभी का इस मामले पर क्या सोचना है मुझे comment में ज़रूर बताइए। मेरे वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।